दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक में परिवार के शरणागत हो गई है। ये खबर इसलिए महत्वपूर्ण है कि अक्सर भारतीय जनता पार्टी दूसरी पार्टियों को, विपक्ष की जो पार्टियां हैं ज़्यादातर, उनको ये कहती रहती है कि वो परिवारवादी हैं, वो परिवार के बगैर चल नहीं सकती हैं, और अपने बारे में कहती है कि ये चाल चलन और चेहरे में बिल्कुल अलग पार्टी है, सिर्फ संगठन और कार्यक्षमता देखती है, परिवार नहीं देखती है। अब ये अलग बात है कि अगर फेहरिस्त उठाकर देखी जाए तो उसके न जाने कितने नेता, कितने परिवार उससे जुड़े हुए, उनके लोग पार्टियों, उस पार्टी में बड़े-बड़े पदों पर आसीन हैं, पदाधिकारी हैं, संगठन में भी और सरकार में भी कहीं ना कहीं उनकी पोजीशनिंग है। अभी दिलचस्प वाकया ये हुआ है कि कर्नाटक में येदियुरप्पा, जो पार्टी के सबसे बड़े नेता रहे हैं अब तक, ये अलग बात है कि उनको तमाम विवादों के बाद, तमाम आरोपों के बाद हटा करके और बोम्मई साहब को मुख्यमंत्री पिछली बार बना दिया गया था, जो विधानसभा के मौजूद पिछले चुनाव में कांग्रेस के आगे कहीं टिक नहीं सके और भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह हार गई। अब येदियुरप्पा के बेटे, जो विधायक बेटे हैं विजयेंद्र, सैंतालीस, पैंतालीस, सैंतालीस साल के हैं और उनको कर्नाटक की पूरी बागडोर दे दी गई है। कर्नाटक भारतीय जनता पार्टी के अब वो अध्यक्ष होंगे। येदियुरप्पा को खुश करने का ये सबसे आसान तरीका खोजा गया है पार्टी द्वारा। हालांकि येदियुरप्पा साहब स्वयं पार्टी की जो सबसे ताकतवर जो एक संस्था होती है पार्लियामेंट्री बोर्ड, उसके मेंबर हैं, तो पिता मेंबर और बेटा अध्यक्ष प्रदेश का, ये अब भारतीय जनता पार्टी ने कर्नाटक में एक नया प्रयोग किया है। अब इसके पीछे क्या कहानी है? इसके पीछे असल कहानी यह है कि आरएसएस या bjp संगठन पर जितने दावे करते हैं कि उनके, उनकी सारी सफलताएं संगठन के कारण हैं, इसमें न तो कोई कारपोरेट का रोल है, न तो कोई जात बिरादरी का रोल है, न किसी परिवार का रोल है। लेकिन असल कहानी है कि कर्नाटक में लिंगायत समाज के वोटों को कैसे अपने साथ बरकरार रखा जाए, क्योंकि लिंगायत मतों में भी पिछले चुनाव में विधानसभा के कांग्रेस को अच्छा खासा समर्थन मिला था। अच्छा खासा का मतलब पहले से बेहतर मिला था। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी का लिंगायत बेस खिसक गया था पूरी तरह, पूरी तरह नहीं, लेकिन अब लोकसभा चुनाव की तैयारी के मद्देनजर कर्नाटक में लिंगायत समाज को जोड़े रखने के लिए येदियुरप्पा को खुश करना भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत जरूरी लगा और उनके बेटे विजयेंद्र को प्रदेश BJP का अध्यक्ष बना दिया गया। इक्वेशन क्या है? कर्नाटक की राजनीति को जानने वाले कहते हैं कि असल इक्वेशन यह है कि कैसे लिंगायत और वोकलिंगा का एक समीकरण तलाशा जाए और उसके बल पर सिद्धारमैया और शिव कुमार की जो जोड़ी है प्रदेश में कांग्रेस की सरकार में, उसके बेस को चुनौती दी जाए। कांग्रेस कर्नाटक में बुनियादी तौर पे दलित, ओबीसी, आदिवासी और वोकलिंगा, ये, ये जो उसका एक जनाधार है, इस जनाधार के कारण वो एक बड़ी ताकत बनकर उभरी है पिछले चुनाव में। अब BJP की कोशिश है कि वो कैसे वोकलिंगा और लिंगायत दोनों का आधार, चूंकि जेडीएस BJP के साथ जा चुकी है, अलायंस उसका पक्का है, जेडीएस यानी वो पार्टी जो देवगौड़ा साहब की पार्टी है, तो देवगौड़ा साहब की पार्टी ने, जेडीएस ने BJP के साथ इस बार चुनाव में लोकसभा में जाने का फैसला किया है, जो कि विधानसभा में वो नहीं गई थी। अब BJP को लग रहा है कि शायद हमारा ये समीकरण फिट हो जाए और कांग्रेस को हम मुकाबला दे सकें। तो ये असल कहानी है। तो इस तरह से BJP ने अपने को परिवार के शरणागत कर दिया है, परिवार की शरण में चली गई है कर्नाटक में। ये कहानी एक कहानी आज की हमारी थी। दोस्तों, दूसरी एक कहानी है बहुत दिलचस्प और ये कोर्ट कचहरी से जुड़ी हुई है। भारत की सबसे जो बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट है, उसने 7 नवंबर को एक बहुत महत्वपूर्ण सुनवाई एक मुद्दे पर की। और वो मुद्दा क्या था? वो मुद्दा था कि पत्रकारों, संपादकों के जो उपकरण हैं, टेलीफोन है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, जो भी इस तरह की चीज़ें हैं, ये जो डिवाइसेस हैं उनको जो एजेंसियां हैं जांच पड़ताल के काम में लगी हुई, अपराध नियंत्रण के काम में लगी हुई, अपराध के अन्वेषण के काम में लगी हुई, आजकल पत्रकारों पर काफ़ी मेहरबान है। पत्रकारों को भी वो इसी रूप में देख रही हैं कि ये भी आई मीन उनके लेखन से नाराज़ होकर के कहीं न कहीं ऊपर से आदेश जब आता है कि पत्रकारों के खिलाफ भी कार्रवाई करो तो उनके यहाँ छापेमारी होती है, उनके उपकरण जब्त कर लिए जाते हैं और जो जब्ती होती है उस जब्ती में बिल्कुल कोई गाइडलाइन का पालन नहीं किया जाता है। तो और वो कब तक रखा जाएगा, कब उनको सौंपा जाएगा, नहीं सौंपा जाएगा, कोई गाइडलाइन नहीं। इस बारे में एक याचिका दी थी फाउंडेशन ऑफ मीडिया प्रोफेशनल्स ने। इस याचिका की सुनवाई पर जस्टिस एस के कौल और जस्टिस सुभाष धुलिया जी की बेंच, सुप्रीम कोर्ट के माननीय न्यायाधीशों की इस बेंच ने सुनवाई की और उस सुनवाई में जो सबसे महत्वपूर्ण बात कही, जो बेंच के चीफ यानी बेंच को हेड कर रहे जस्टिस एस के कौल ने, उनका यह कहना था कि पत्रकारों के कामकाज से जुड़े उपकरणों का जब्त किया जाना एक गंभीर मामला है। इस बारे में वाजिब निर्देशावली होनी चाहिए, यानी कुछ ऐसे गाइडलाइंस होनी चाहिए, दिशा निर्देश होना चाहिए, क्लियर कट, वो वेल डिफाइंड होना चाहिए, जिसके आधार पर एजेंसियां अपना काम अगर उनको करना इस तरह का है तो वो करें। लेकिन ये भ्रांत धारणा है, ये उन्होंने गलत इस बात को माना कि एजेंसियों को सर्वाधिकार है, यानी एजेंसियां जो चाहे वो कर सकती हैं, जिसका चाहे उसका फोन जब्त कर सकती हैं, अनंत काल तक रख सकती हैं, उसके साथ क्या वो करें ये उनका अधिकार है। इसको उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया। और जो सरकार की तरफ से एएसजी आर्गू कर रहे थे, उनके आर्गुमेंट्स को भी माननीय न्यायाधीशों ने पूरी तरह मानने से इनकार किया। उनका कहना था कि नहीं, आप एजेंसियों को एक पूरी तरह, आई मीन, बिना किसी इफ एंड बट्स के आप एक नहीं कह सकते कि एजेंसियां जो चाहे वो कर सकती हैं, वो जिसका चाहे उसका ले सकती हैं। एक गाइडलाइन होनी चाहिए और इसी गाइडलाइन को लेकर माननीय न्यायाधीशों ने एएसजी के जरिए सरकार को ये कहा है कि वो इस बारे में अपना पक्ष पेश करे। फिर इसकी जो सुनवाई है वो दिसंबर महीने में रखी गई है, 6 दिसंबर को। और 6 दिसंबर को जो अगली सुनवाई होगी उसमें देखना ये होगा कि सरकार अपनी तरफ से क्या गाइडलाइन लाती है या क्या आर्गुमेंट देती है, इसको कॉन्ट्रडिक्ट करती है या इसको स्वीकार करती है, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कॉग्निजेंस लिया इस मुद्दे को और इस मुद्दे पर उन्होंने साफ-साफ सरकार को कह दिया कि एजेंसियों का ये सर्वाधिकार नहीं है, ये एजेंसियां जैसे चाहे वैसे नहीं कर सकती हैं। बाकायदा इस पर एक क्लियर कट, एक ठोस, वेल डिफाइंड एक गाइडलाइन होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये हमारी आज दूसरी खबर थी। और दोस्तों, तीसरी खबर जो हमारी है, 10 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट की ही एक खबर है 10 नवंबर से जुड़ी, और वो कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए ये कहा पंजाब सरकार की एक याचिका पर कि जो पंजाब विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया था जिसमें कुछ मनी बिल पास किए गए थे, उस सेशन को, विधानसभा के उस सत्र को पंजाब के राज्यपाल Banwarilal Purohit द्वारा अवैध कहना, इनवैलिड कहना और कहना कि ये गैरकानूनी है, असंवैधानिक है, ये बिल्कुल गलत बात है। Banwarilal Purohit साहब महामहिम राज्यपाल पंजाब की आर्गुमेंट को, उनके मंतव्य को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों की रोशनी में सिरे से खारिज कर दिया। खारिज ही नहीं किया केवल, उन्होंने पंजाब सरकार से कोऑपरेट करने को कहा। उन्होंने कहा कि आप आग से मत खेलिए, बहुत स्ट्रांग वर्ड, आग से मत खेलिए। लोकतंत्र को जीवंत रखने के लिए जरूरी है कि इलेक्टेड गवर्नमेंट और नॉमिनेटेड जो पद हैं उनके बीच में सही तालमेल और कोऑर्डिनेशन हो। उनका इशारा बिल्कुल साफ था माननीय न्यायाधीशों का कि राज्यपाल एक नॉमिनेटेड पद है जो सरकार द्वारा नामांकित होता है, माननीय राष्ट्रपति द्वारा, लेकिन राष्ट्रपति जी जो करते या करती हैं नॉमिनेट राज्यपालों को, वो दरअसल सरकार का ही रिकमेंडेशन होता है, केंद्र सरकार का, उसके आधार पर किया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब के मामले में यह भी कह दिया कि जो बिल पास किए हैं विधानसभा ने, उसमें आप कोऑपरेट कीजिए सरकार के साथ। ये बहुत बड़ा मैं समझता हूं कि फैसला है। इसलिए भी है कि भारत के अनेक राज्यों में यह मसला उठा हुआ है इन दिनों। केंद्र द्वारा, भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा केंद्र सरकार द्वारा जो अपॉइंटेड राज्यपाल हैं, उनमें ज़्यादातर लोग भारतीय जनता पार्टी के पुराने नेता हैं। ये बात सही है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि BJP से पहले कांग्रेस सरकार में ऐसा नहीं होता था, उस समय भी कांग्रेस के बहुत सारे नेता राज्यपाल बनाए जाते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के पास न तो एक सुदीर्घ राजनीतिक अनुभव है सत्ता और सरकार में रहने का, और शायद संवैधानिक मूल्यों और मान्यताओं के प्रति उतना कमिटमेंट भी शायद नहीं है। इसकी वजह से कई बार इतनी ज़्यादा परेशानियाँ राज्य सरकारों और गवर्नर्स और महामहिम राज्यपालों के बीच खड़ी हो रही हैं, जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। अब आर एन रवि साहब महामहिम राज्यपाल तमिलनाडु, वो तो ऐसे ऐसे विचार, ऐसे ऐसे आदेश, ऐसे ऐसे सुझाव देते रहते हैं राज्य की इलेक्टेड गवर्नमेंट को, एम के स्टालिन की डीएम के सरकार को, जिस पर अचरज ही नहीं होता है, जिस पर कई बार हंसी भी आती है कि क्या कोई राज्यपाल ऐसा कह सकता है, कर सकता है। मसलन एक बार उन्होंने तमिलनाडु तमिलनाडु का नाम ही बदलने का फैसला कर, करने का एक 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 प्रयास किया और उन्होंने ये नाम बता दिया कि साहब ये नाम होना चाहिए। एक बार उन्होंने अपना अपना जो उन्होंने निमंत्रण भेजा उसमें भी कुछ इसी तरह की बात की निमंत्रण कार्ड पर। तो ये तरह तरह के काम वो करते रहते हैं। कई बार वो फंक्शंस में अजीब अजीब बातें बोल देते हैं जो समारोह होते हैं। वो स्वयं आईपीएस अफसर हैं, वो तो bjp के नेता नहीं हैं, रिटायर्ड आईपीएस अफसर हैं। इसके पहले नागालैंड में जब वो थे तो वहाँ भी काफ़ी समस्याएं पैदा होती रहती थीं। अब बीच में एक मसला आया विधेयकों का। तमिलनाडु सरकार के 12 विधेयक, ऐसा बताया जाता है, सरकार ने स्वयं इस बात को सामने रखा है माननीय सुप्रीम कोर्ट के, कि वो महामहिम राज्यपाल के यहाँ लंबित हैं और इनमें ज़्यादातर जो विधेयक हैं वो प्रदेश की जनता के वास्ते बहुत महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उसको दबा करके बैठे हुए हैं महामहिम राज्यपाल, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। तो वो कानूनी अमली जामा नहीं पहनाया जा पा रहा है उस उन विधेयकों को जो पारित किए जा चुके हैं। मैं समझता हूं कि पंजाब के राज्यपाल के कॉन्टेक्स्ट में जो फैसला माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया है वो कहीं न कहीं तमिलनाडु और केरल की जो सरकारों ने सुप्रीम कोर्ट में दायर कर रखी है याचिका, ऐसे ही इश्यूज को लेकर के उन पर भी एक तरह से प्रभावित, उस प्रक्रिया को भी निस्संदेह प्रभावित कर सकेगा। क्योंकि केरल की सरकार ने भी तमिलनाडु और पंजाब की सरकार की तरह याचिकाएं दायर की है। वहाँ आरिफ मोहम्मद खान साहब राज्यपाल हैं, वो अलग ढंग के व्यक्ति हैं, पढ़े लिखे माने जाते हैं और बाद के दिनों में वो भारतीय जनता पार्टी में रहे, इसके पहले कांग्रेस में रहे, केंद्र में मंत्री रहे, बहुत ही चमकदार उस समय राजनीतिक करियर माना गया उनका। लेकिन राज्यपाल के रूप में उन्होंने केरल की इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ जो कन्फ्रंटेशन का रास्ता अख्तियार किया, उससे निश्चित रूप से आरिफ साहब के का जो एक सुदीर्घ पॉलिटिकल करियर है और अब जबकि वो एक प्रशासनिक, एक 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 शासकीय पद पर हैं, जो संवैधानिक पद है, शासन का एक ऐसा पद जो संवैधानिक पद है, और उसमें केंद्र की मौजूदा सरकार ने उनको नॉमिनेट किया है, वहाँ पर नियुक्त किया है, तो एक कॉन्ट्रडिक्शन जो बढ़ा है लगातार केरल की सरकार के साथ और उनके उनके बीच, वो नई नई समस्याएं पैदा कर रहा है। और राज्य सरकार का कहना है कि इलेक्टेड सरकार द्वारा जो विधेयक पारित किए जाते हैं बहुमत से या यूनानिमस, अगर उन पर राज्यपाल की समय रहते संस्तुति नहीं आती, संपुष्टि नहीं आती, उसको साइन करके कानून बनाने के लिए नहीं भेजा भेजा जाता, तो इससे जनता सफ़र करती है, आम लोग सफ़र करते हैं। अब ये दोनों प्रश्न जो हैं पंजाब के अलावा तमिलनाडु के और केरल के, ये दोनों सुप्रीम कोर्ट के समक्ष लंबित हैं, देखना है क्या होता है। और दोस्तों, बहुत चलते चलते एक और खबर इस सप्ताह की बहुत महत्वपूर्ण है और वो है महुआ मोइत्रा के मामले में। महुआ मोइत्रा हम सब जानते हैं, आप सब जानते हैं, लोकसभा की सदस्य हैं, कृष्णानगर से बंगाल के टीएमसी की नेता हैं, बहुत ही तेज तर्रार हैं। उनसे भारतीय जनता पार्टी, मोदी जी की सरकार और देश के कई कारपोरेट घराने, खासकर एक कारपोरेट घराना बहुत नाराज रहा है। और लंबे समय से ये देखा जाता रहा है कि मीडिया में भी ये खबरें छन के आती रही हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई मीडिया से बाहर रही हैं खबरें, हमेशा, क्योंकि उन्होंने कई सवालात ऐसे पूछे जिनसे मौजूदा सरकार और कारपोरेट के रिश्तों को लेकर काफ़ी काफ़ी कुछ कहा गया था। अब एथिक्स कमेटी ने उनके खिलाफ, आप जानते हैं कि आ, जो पहले खबर आई थी कि उन पर ये गंभीर एक मामला है कि उन्होंने दर्शन हीरानंदानी नाम के एक उद्योगपति जो दुबई में बेस्ड हैं और उनके साथ इनके जो व्यक्तिगत मित्रता या संबंध जो भी हों, उसकी वजह से उन्होंने लॉगिन जो था पार्लियामेंट के पोर्टल का, उसमें उसको उन्होंने अधिकार दे दिया था और उसके नाम पर वहाँ से कई सवालात आते थे और फिर वो लोकसभा में पूछे गए। उन पर यह आरोप था। तो ये कहा गया था कि ये राष्ट्रीय एकता, अखंडता और सुरक्षा के लिए खतरा है, क्योंकि आपका, आपके जो सवालात हैं वो कहीं बाहर से आ रहे हैं और उनको जो लॉगिन का जो प्रोसेस है या जो उसका जो तरीका है वह भी आपने हैंडओवर कर दिया है किसी प्राइवेट एक्टर को, जो कि गलत है।
तो इस पर महुआ मोइत्रा ने बहुत सारे आर्गुमेंट दिए थे और इसको उन्होंने बिल्कुल इस आर्गुमेंट को गलत कहा था। हालांकि उन्होंने इस तथ्य को माना था कि उन्होंने लॉगिन का जो अधिकार है वो दिया था, पासवर्ड दिया था बाहर के लोगों को, लेकिन उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा, एकता, अखंडता या आ, सुरक्षा, खासकर सुरक्षा के मामले में इसको संवेदनशील मसला नहीं माना। उनका कहना है कि 800 एमपीज़ हैं, 3000 लोगों के पास लॉगिन के पासवर्ड हैं, अधिकार हैं, तो ऐसे में आप नहीं कह सकते कि मैंने ही केवल गलती की है और ये कोई गलती है। ये एक एक व्यक्ति से यह संभव नहीं है, इसलिए वो आ, लोगों को अगर देता है तो ये उसका आ, वो अपनी सुरक्षा का पालन करता है और ध्यान रखता है कि उसका दुरुपयोग ना हो। तो महुआ मोइत्रा का मानना है कि इसका दुरुपयोग नहीं हुआ है। बहरहाल अब मामला इतना आगे बढ़ा कि एथिक्स कमेटी बैठी और एथिक्स कमेटी में फैसला सिक्स और फोर के बहुमत से, यानी सिक्स लोग, छः लोग ऐसे थे अध्यक्ष सहित एथिक्स कमेटी के मिस्टर सोनकर, जो इस पक्ष में हैं कि महुआ मोइत्रा की लोकसभा की सदस्यता को ख़त्म कर दिया जाए। चार लोगों ने विरोध किया। अब बड़ी दिलचस्प बात है कि जो लोग bjp के साथ हैं, पांच तो उसमें bjp के साथ हैं, एक कांग्रेस की सदस्य हैं, लेकिन वो अभी कांग्रेस से उनका रिश्ता नहीं है। तो अब इस तरह से पार्टी पा, पार्टी के लाइन पे बंट गई पार्लियामेंट्री कमेटी भी, और जो लोग bjp के साथ हैं उन्होंने इनकी सदस्यता खत्म करने की वकालत की और जो विरोध में हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की। महुआ मोइत्रा की संसद सदस्यता को ख़त्म करने का जो रिकमेंडेशन है, जो जो फैसला एथिक्स कमेटी ने किया है, वो भेज दिया गया है। अब लोकसभा सेशन जब होगा, शीतकालीन सत्र, हो सकता है ये निर्भर करेगा स्पीकर महोदय पर कि वो क्या इसको किस रूप में पेश करते हैं या नहीं करते हैं, या कोई और दूसरा रास्ता अपनाते हैं, ये अभी कहना बहुत कठिन है। लेकिन जो कन्फ्रंटेशन की स्थिति bjp सरकार और महुआ महुआ मोइत्रा के बीच रही है, उससे ये आशंका बरकरार है कि शायद शीतकालीन सत्र में उनकी संसद सदस्यता खत्म हो जाएगी, और अगर होती है तो जाहिर है विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच में कन्फ्रंटेशन का एक और दरवाज़ा खुलेगा। इस पर ममता बनर्जी की जो पार्टी है टीएमसी, वो लंबे समय तक चुप रही, लेकिन अब उसने महुआ मोइत्रा का साथ देने का फैसला किया है और उनका कहना है कि कोई उन्होंने गुनाह नहीं किया, कोई रुपए पैसे लेने की इसमें बात नहीं है सवाल पूछने के लिए, ऐसे में आप किसी की सदस्यता कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन कुछ खबरों की जो सप्ताह की महत्वपूर्ण खबरें हैं, मैंने आपके सामने NewsManthan में इनकी प्रस्तुति की। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।